तो मैं शंकर स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Shankar Educational Adda में। दोस्तों तो आज हम सीखने वाले हैं कुछ मॉडल वर्ब जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगा और बहुत कुछ सीखेंगे आप इस वीडियो में। तो दोस्तों हम कुछ मॉडल वर्ब सीखने वाले हैं इसमें, जैसा कि can का उपयोग पढ़ेंगे, could का उपयोग पढ़ेंगे और could have का उपयोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं किसका, can का उपयोग। ठीक है दोस्तों, can के उपयोग में लिखा गया है यूज ऑफ can, और इसका उपयोग उस सेंटेंस में होता है जिसके अंत में आए सकता है, सकती हैं, सकते हैं आदि शब्द। और हाँ, जहाँ आपको एबिलिटी दिखानी हो, अपनी पावर दिखाना हो, सामर्थ्य दिखाना हो, वहाँ यूज करते हैं हम can का। तो एक स्ट्रक्चर दिया गया है, सब्जेक्ट, उसके बाद रखना है दोस्तों आपको can को, और उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म रखना है, उसके बाद ऑब्जेक्ट रखना है। तो ऐसी अगर इसी स्ट्रक्चर के हिसाब से चलेंगे आप लोग तो कोई भी सेंटेंस आपका गलत नहीं होगा। तो देखिए एक एग्जांपल दिया गया है कि वह फुटबॉल खेल सकता है, वह फुटबॉल खेल सकता है। तो सबसे पहले क्या रखना है हमें, सब्जेक्ट रखना है, तो पहले हम सब्जेक्ट रख देते हैं। उसके बाद क्या रखना है हमें, can रखना है दोस्तों, तो can रख दिया। उसके बाद वर्ब रखना है, तो खेलना वर्ब है, प्ले रख दिया। उसके बाद ऑब्जेक्ट रख देना है, तो मैंने रख दिया फुटबॉल। तो वह खेल, वह फुटबॉल खेल सकता है, इसका हो जाएगा he can play football, he can play football. अगले सेंटेंस की तरफ चलते हुए अगला सेंटेंस है आपका कि राम यह पेड़ काट सकता है, राम यह पेड़ काट सकता है। तो इसमें देखिए दोस्तों, पहले सब्जेक्ट रखा गया है राम, उसके बाद can रख दिया गया है और उसके बाद रखा गया है कट, यानी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट। तो क्या हो जाएगा, Ram can cut this tree, Ram यह पेड़ काट सकता है। वो तो जितना भी एग्जाम्पल अभी आप देखें हैं सब अफर्मेटिव है, और नेगेटिव में देखते हैं यानी नकारात्मक वाक्य जिसको बोलते हो आप। तो पहले सब्जेक्ट रखना है, फिर can रखना है, उसके बाद नॉट रख देना है, तब दोस्तों वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। चाहते हो अदर वर्ड भी कुछ लास्ट में आप रख सकते हो। तो एक एग्जाम्पल दिया गया है यहाँ, तुम नृत्य नहीं कर सकती हो, तुम नृत्य नहीं कर सकती हो। तो क्या हो जाएगा, you can not dance, you can not dance, तुम नृत्य नहीं कर सकती हो। अगला है, मैं हिंदी नहीं पढ़ सकता हूँ, मैं हिंदी नहीं पढ़ सकता हूँ। तो क्या हो जाएगा दोस्तों इसका, I can not read English, sorry Hindi, I can not read Hindi, यानी मैं हिंदी नहीं पढ़ सकता हूँ। आगे दोस्तों चलते हैं, हम निगेटिव हो गया, अब बचा है क्या हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस। तो देखिए दोस्तों इंट्रोगेटिव सेंटेंस में पहला सेंटेंस है आपका इंट्रोगेटिव का, पहला सेंटेंस है, पहले स्ट्रक्चर देख लीजिए क्या करना है आपको इंट्रोगेटिव में। can लगाना है, can के बाद लगाना है आपको दोस्तों, तो can के बाद क्या लगाना है, पहले can रखना है आपको, can पहले क्या रखेंगे हम, can, उसके बाद क्या रखना है, सब्जेक्ट रखना है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क मत भूलिएगा, प्रश्नवाचक चिन्ह होना ही होना है। तो क्या है, क्या वह कहानी सुना सकती है, क्या वह कहानी सुना सकती है। तो पहले can रखा गया, देखिए दोस्तों पहले can हो गया, उसके बाद सब्जेक्ट रखा गया, सब्जेक्ट हो गया, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो क्या हो जाएगा, क्या वह कहानी सुना सकती है, इसका हो जाएगा can she tell a story, can she tell a story. अगला एग्जाम्पल देखिए दोस्तों कि क्या ज्ञानस अंग्रेजी बोल सकता है, क्या ज्ञानस अंग्रेजी बोल सकता है, इसका हो जाएगा can Gyanas speak English, can Gyanas speak English. अब सेंटेंस हम देखते हैं इंट्रोगेटिव नेगेटिव, यानी प्रश्नवाचक और नकारात्मक वाक्य, ये है इंट्रोगेटिव नेगेटिव। तो करना क्या है, वही can हमारा पहले आ जाएगा, जो हेल्पिंग वर्ब होता है ना दोस्तों इंट्रोगेटिव में पहले आ जाता है। तो can हमारा पहले आ गया है, उसके बाद सब्जेक्ट रखेंगे, उसके तुरंत बाद हम क्या रख देते हैं, नॉट, और उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट रख देते हैं, लास्ट में क्वेश्चन मार्क जरूर रहेगा। तो एग्जाम्पल में देखेंगे हम कि क्या आप यह नहीं कर सकते हैं, क्या आप यह नहीं कर सकते हैं, तो क्या हो जाएगा, can you, can you not do this, या फिर can you not do it, ऐसे इसको भी बोला जा सकता है। चाहे बोलिए can you not do this या फिर can you not do it, दोनों सही होगा आपका। उसके बाद अगला सेंटेंस है, क्या वह स्कूल नहीं जा सकती है, क्या वह स्कूल नहीं जा सकती है, तो इसका हो जाएगा can she not go to school, can she not go to school. तो I think आप लोगों को can का यूज़ समझ में आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं could की तरफ। तो दोस्तों could की तरफ देखिए लिखा गया है use of could, क्या लिखा गया है, use of could. और इसका वा-, इसका उपयोग जो किया जाता है ऐसे सेंटेंसों के लिए जिसके लास्ट में होता है सका या पाया, जैसे तुम वहाँ जा सके, तुम किताब पढ़ पाए, वह दिल्ली जा सका ना, इस प्रकार के सेंटेंस में किया जाता है। तो रखना क्या है, सबसे पहले आपको रखना है सब्जेक्ट, उसके बाद could रखना है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट रख देना है। तो एग्जाम्पल के बाद हम समझेंगे हम इसको। लिखा गया है वह दिल्ली जा सके, वह दिल्ली जा सके। सॉरी फॉर दैट दोस्तों, यहाँ ही हो गया जबकि यहाँ सी होना चाहिए, क्या हो जाएगा सी, तो होगा आपका she could go to Delhi, क्योंकि यहाँ जा सकी है ना, तो क्या हो जाएगा she could go to Delhi, वह दिल्ली जा सकी। अगला एग्जाम्पल देखते हैं। अगला एग्जाम्पल है आपका कि मैं अंग्रेजी पढ़ा सका, मैं अंग्रेजी पढ़ा सका, I could teach English, I could teach English, मैं अंग्रेजी पढ़ा सका। अगला वाक्य है हमारा कि राधा गीत गा पाई, राधा गीत गा पाई या फिर राधा गीत गा सकी, तो इसमें क्या हो जाएगा Radha could sing a song, Radha could sing a song.
अगला एग्जाम्पल है, लोग मैच जीत सके यानी we could win the match, we could win the match. अब हम चलते हैं, ये तो हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस था, अब हम चलते हैं नेगेटिव सेंटेंस की ओर। तो हमारा नेगेटिव सेंटेंस है, देखिए नेगेटिव सेंटेंस में पहले रखना क्या करें, स्ट्रक्चर दिया गया नेगेटिव का, सब्जेक्ट रखना है could, उसके बाद नॉट, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। तो एक एग्जांपल दिया गया जैसे वह खेल नहीं सका, वह खेल नहीं सका, तो क्या हो जाएगा, he could not play, he could not play, वह खेल नहीं सका। और अगला है जैसे कि इंट्रोगेटिव में हम देख लेते हैं, आई थिंक नेगेटिव तक समझ में आ गया होगा आप लोगों को। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में जैसे है कि अभी देखिए इंट्रोगेटिव स्ट्रक्चर जो बताया गया है भैया, could को हम पहले रख देंगे, उसके बाद क्या रखना है आपको, सब्जेक्ट रखना है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म रखना है और ऑब्जेक्ट। याद देखिएगा जितने भी इंट्रोगेटिव या इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस होते हैं उसमें क्वेश्चन मार्क आपको लास्ट में लगता ही लगता है, अदरवाइज सेंटेंस आपका गलत हो जाएगा। तो यहाँ दिया गया है क्या तुम वहाँ जा सके, क्या तुम वहाँ जा सके, तो क्या हो जाएगा, could you go there, could you go there, क्या तुम वहाँ जा सके। अगले सेंटेंस की ओर बढ़ते हुए हम, हमारा आ गया है इंट्रोगेटिव नेगेटिव। क्या दोस्तों, इंट्रोगेटिव नेगेटिव। देखिए इसमें देखेंगे हम इंट्रोगेटिव नेगेटिव में तो स्ट्रक्चर क्या है हमारा, पहले could रखा जाएगा सब्जेक्ट, उसके तुरंत बाद हम नॉट रख देंगे, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट। इसी स्ट्रक्चर में आपको ले चलना है, आगे बढ़ना है। देखिए एग्जाम्पल दिया गया है, क्या वह विज्ञान नहीं पढ़ा सका, क्या वह विज्ञान नहीं पढ़ा सका, तो क्या हो जाएगा, पहले could, could लिख दिया गया, सब्जेक्ट हो गया, ही हो गया, नॉट रख दिया गया है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यानी पढ़ाना किसमें होता है, टीच, ऑब्जेक्ट भैया साइंस रख दिया गया, तो क्या हो जाएगा इसका, could he not teach science, could he not teach science, क्या वह विज्ञान नहीं पढ़ा सका या फिर नहीं पढ़ा पाया। आगे क्या है अगला एग्जाम्पल, क्या तुम अमेरिका नहीं गए, सॉरी क्या तुम अमेरिका नहीं जा पाए, यहाँ जा पाए लिखना चाहिए था दोस्तों, क्या तुम अमेरिका नहीं जा पाए, तो क्या हो जाएगा, could you not go to America, could you not go to America, क्या आप अमेरिका नहीं जा पाए या फिर क्या तुम अमेरिका नहीं जा पाए। तो आई थिंक आपको could का यूज भी समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं आगे could have ka prayog लेकर के, किसका दोस्तों, could have का। तो देखिए could have का लिखा गया है यहाँ could have, could have में use of could have, इसका यूज पास्ट टेंस में, यानी इसे करते हो ना, मैं वहाँ जा सकता था, मैं यह काम कर सकता था, तुम अंग्रेजी पढ़ा सकते थे, ठीक है ना, could यानी पास्ट टेंस के लिए होता है could have का यूज। और हाँ, जहाँ तक वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लग रहा था, यहाँ वर्ब का क्या लगेगा, थर्ड फॉर्म लगेगा। तो क्या हो जाएगा स्ट्रक्चर, सब्जेक्ट Would have, sorry could have, उसके बाद क्या रखना है आपको, वर्ब का थर्ड फॉर्म, और लास्ट में क्या रख देना है, ऑब्जेक्ट। तो एक एग्जांपल जैसे वह क्रिकेट खेल सकता था, वह क्रिकेट खेल सकता था, तो क्या हो जाएगा, he could have played cricket. Played कैसे आया, क्योंकि हमें वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करना है, तो होता है ना प्ले प्लेड प्लेड, तो क्या हो जाएगा, he could have played cricket. अगले एग्जाम्पल की ओर, अगला एग्जाम्पल है आपका, आप सभी उत्तर प्रदेश जा सकते थे, आप सभी उत्तर प्रदेश जा सकते थे, तो क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ यू, यानी आप सभी का हो जाएगा all of you could have gone to UP. चाहे उत्तर प्रदेश लिखिए चाहे यूपी लिखिए, आप दोनों मतलब एक ही है। अगला हम नेगेटिव सेंटेंस देखते हैं। नेगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर दिया गया है, सब्जेक्ट could not have. जब भी दो हेल्पिंग वर्ब आता है तो उसका नेगेटिव बनाते वक्त हम क्या करते हैं, नॉट को दोनों हेल्पिंग वर्ब के बीच में लगाते हैं। देखिए यहाँ could have आया था ना ऊपर, उसके बाद क्या है, could और not have के बीच में हम क्या लगाएंगे, नॉट लगाएंगे। तो क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट could, उसके बाद नॉट, फिर हैव, वर्ब का थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट। जैसे मैं यह किताब नहीं पढ़ सकता था, या फिर मैं यह किताब नहीं पढ़ सकता था, तो क्या हो जाएगा, I could not have read this book, I could not have read this book. आगे चलते हैं दोस्तों। और हाँ, एक बात याद रखिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। और इंडिया को पढ़ाने और बढ़ाने की जिम्मेदारी हमारे साथ साथ आप लोगों की भी है। जितना ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को हो सकता है शेयर करें, अपने सहयोगियों तक, अपने मित्रों तक पहुंचाएं, ताकि उनको भी इस टॉपिक में कोई कन्फ्यूजन ना रहे। तो आगे चलते हैं। अगला एग्जाम्पल दिया गया है, वह पतंग नहीं उड़ा सकता था, वह पतंग नहीं उड़ा सकता था, तो क्या हो जाएगा, ही, वह पतंग नहीं उड़ा सकता था, क्या हो जाएगा, he could not have flown a kite, यानी वह पतंग नहीं उड़ा सकता था। फ्ली, फ्लाई, फ्लू, फ्लोन होता है ना थर्ड फॉर्म। अब देखते हैं इंट्रोगेटिव का, आई फॉर यानी इंट्रोगेटिव, ठीक है ना। इंट्रोगेटिव का हम देख ले रहे हैं। यहाँ दिया गया पहले could, उसके बाद सब्जेक्ट रखना है, फिर हैव रखना है, वर्ब का थर्ड फॉर्म और ऑब्जेक्ट रख देना है। तो हो जाएगा क्या, ऐसे पहले could रखा गया, देखो could यहाँ हो गया, सब्जेक्ट you हो गया, हैव हैव हो गया, वर्ब का third form write wrote written होता है ना, उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो क्या आप पत्र लिख सकते थे, इसका हो जाएगा could you, could you have written a letter, क्या आप पत्र लिख सकते थे, could you have written a letter. अगले एग्जाम्पल की तरफ हम चलते हैं। अगला एग्जाम्पल है हमारा, क्या वे लोग अपनी कार चला सकते थे, क्या वे लोग अपनी कार चला सकते थे, तो क्या हो जाएगा, वे लोग का दोस्तों दे होता है, चाहे वे बोलिए चाहे वे लोग, क्या हो जाएगा दे। तो हो जाएगा यहाँ could they have driven their car, drive drove driven होता है ना, driven their car, could they, could they have driven their car, ये हो जाएगा। अगला इंट्रोगेटिव नेगेटिव देखते हैं। इंट्रोगेटिव नेगेटिव में कुछ नहीं करना है, इट इज़ वेरी सिंपल। तो करना क्या है, यहाँ हमें could रखना है, सब्जेक्ट रख देना है, उसके बाद नॉट रखना है, तब जाके हैव लगाना है और उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट रख देना है। तो जैसे कि example दिया गया है, क्या आप अंग्रेजी नहीं सिखा सकते थे, क्या आप अंग्रेजी नहीं सिखा सकते थे, तो हो जाएगा could you not have taught English. Taught कहाँ से आया, टीच का थर्ड फॉर्म होता है ना, टीच मतलब सिखाना या पढ़ाना, टीच टॉट टॉट, तो क्या हो जाएगा could you not have taught English, क्या आप अंग्रेजी नहीं पढ़ा सकते थे। आई थिंक आज का डेटा जो है आप लोगों को क्लियर हो गया, जितना भी था could सॉरी can could और could have. और ऐसी वीडियो पाने के लिए और सीखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।